हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? एक और नई रेसिपी के साथ आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करेंगे जिसके लिए आपको बाहर से कुछ भी नहीं मंगाना है। घर के सामान से ही ये बनकर तैयार हो जाती है। आप इसे ब्रेकफास्ट में या फिर चाय के साथ, बच्चों के लंच बॉक्स में या फिर सफ़र में भी लेकर जा सकते हैं। और इसको बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी है। चलिए तो बनाना हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर एक बर्तन में लेंगे गेहूँ का आटा, इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, आधी चम्मच चिली फ्लेक्स हमने डाल दिया है। साथ में डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में ही हमने यहाँ पर डाल दिया है एक चम्मच तेल। नमक डालेंगे, नमक आधी चम्मच यहाँ पर हमने डाल दिया है। अब बस सभी चीज़ों को अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तेल आप यहाँ पर कोई भी डालिए, पर सरसों का तेल मत डालिएगा। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका हम एक डो तैयार करेंगे और जो डो हम लगाएंगे वो थोड़ा सा हम हार्ड रखेंगे। पूड़ी के डो से भी थोड़ा सा इसको आप हार्ड ही रखिएगा। और ये देखिए डो हो गया हमारा तैयार। इसको हमने काफ़ी सख्त ही लगाया है। अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए इसको मसल मसल कर चिकना कर लेंगे, जिससे नाश्ता जो बनेगा बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। डो हो गया हमारा तैयार। तो इसको हम रख देते हैं बीस मिनट के लिए रेस्ट पर। और यहाँ पर आधा कप हमने मूंग की दाल ली है, जिसको हमने दो घंटे के लिए भिगो दिया था। दाल काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। अब हमें इसे पीसना है, तो मिक्सी के जार में हम इसको डाल लेते हैं। पानी हमने बिल्कुल निकाल दिया है इसका। साथ में डाल देंगे दो हरी मिर्च और आधा इंच अदरक का टुकड़ा। इसके भी छोटे पीस कर लेते हैं, पीसने में आसानी रहेगी। पानी का यूज़ हमने इसमें बिल्कुल नहीं किया है। मिक्सी को ऑन ऑफ करते हुए आप इसको पीस लीजिए। ज़रूरत पड़े तो थोड़ा ही पानी डालिएगा। कोशिश करिएगा कि बिना पानी के ये पिस जाए। दाल पिस चुकी है तो एक बाउल में इसको हम देंगे निकाल। बिना पानी डाले ही हमने इस दाल को पीस लिया है। अब अब हम इसमें डालेंगे ग्रेट किया हुआ आलू। कच्चे आलू को ही हमने ग्रेट कर लिया था और दो से तीन बार इसको अच्छे से हमने धुल लिया था। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधी ही चम्मच इसमें हम डाल देंगे चाट मसाला, जिससे नाश्ता जो बनेगा बहुत ही चटपटा बनेगा। कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देते हैं इसमें। सबसे लास्ट में डालेंगे नमक। नमक भी यहाँ पर हमने चौथाई चम्मच ही डाला है, क्योंकि आटे में भी हमने नमक डाला था। अच्छे से कर लेते हैं मिक्स।
आप आलू की जगह प्याज का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आलू और प्याज दोनों का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये दाल और आलू का बैटर हमारा तैयार हो गया। आटे को रखे भी 20 मिनट हो गया। तो अब बनाते हैं इसका नाश्ता। बड़े, बड़ा सा आटे का हमने एक गोला बनाया है। अब इसको हम बेल लेंगे। जैसा पूड़ी को हम बेलते हैं वैसा ही इसको हम बेलेंगे, पर थोड़ा सा इसको हम मोटा बेलेंगे। चलिए तो पहले हम इसको बड़ा सा बेल लेते हैं। और ये देखिए बेलकर हो गया ये तैयार। अब इसके किनारे को हम काट देंगे, जिससे हमें बिल्कुल चौकोर शेप मिल जाएगी। और ये जो कट है इनको दोबारा से हम वापस से आटे में मिलाकर बेल लेंगे। तो अब इसके हम बीच से चार पीस कर लेंगे इस तरह से। अब एक फॉक से इस पर हम छेद कर लेंगे। इससे जो नाश्ता हमारा बनेगा बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और ये जो पूड़ियाँ हैं ये फूलेंगी नहीं। तो सभी पर हमने बिल्कुल इसी तरह से छेद कर लिए हैं। ये देखिए इस तरह से हम आपको पास से दिखाते हैं। अब जो आलू और दाल का बैटर था उसको चम्मच से हम इसके ऊपर लगा देंगे और बाकी के भी बिल्कुल इसी तरह से हम बनाकर तैयार कर लेंगे। एक साथ ज़्यादा ना बनाइएगा, नहीं तो ये पानी छोड़ देंगे। गरम तेल में जिस साइड हमने दाल और आलू का बैटर लगाया था उस साइड से इसको पलट कर डाल देंगे और इनको क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। डालते समय गैस की फ्लेम आप मीडियम कर दीजिएगा और इनको दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया कलर इन पर आ चुका है और दूसरी साइड से भी बढ़िया गोल्डन कलर इस पर आ चुका है। उलट पलट करते हुए दोनों साइड से इन्हें क्रिस्पी होने तक हम करेंगे फ्राई। ये एक ऐसा नाश्ता है जिसमें आपको पूरी, कचौड़ी और पकौड़ी तीनों का स्वाद एक ही नाश्ते में मिल जाएगा। तो ये देखिए हमने इन्हें उलट पलट करते हुए बढ़िया गोल्डन कलर आने तक कर लिया है फ्राई। और ये देखिए कितना बढ़िया इस पर कलर आया है। तो सभी को हम देते हैं निकाल और बाकी के आटे के भी बनाकर बिल्कुल इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो ये नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो गया। आपको ये नाश्ता कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और एक बार इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। घर पर रखे सामान से ही ये बनकर तैयार भी हो जाते हैं। एक तोड़कर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए कितने ज़्यादा ये अंदर से सॉफ्ट है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। जल्दी एक और नई healthy recipe के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे। यदि आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगे तो प्लीज़ उन्हें लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.